Hi hello guys, welcome back to my channel Tanvi kitchen channel में आप सभी का मोस्ट वेलकम है। तो आज फिर एक न्यू वीडियो आपके सामने लेके आई हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हाँ, मेरे चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो लेके आऊँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको ही मिले। और यदि आपको कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर देती हूँ। तो देखिए मेरा वीडियो।
अक्सर हर किसी के ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है, जैसे हमारे दांतों में बहुत दर्द होता है, बहुत पेन होने लगा है, जैसे दांतों में कीड़े पड़ जाते हैं तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा पेन होने लग जाता है और हमें खुद को भी मालूम नहीं होता कि हमारे दांतों में कीड़े पड़ गए हैं। और पूरे जबड़े में भी दर्द होने लग जाता है, जैसे जैसे मसूड़े स्वेलिंग आ जाती है, पूरे जबड़े में दर्द होता है और इचिंग जैसा होता है। तो ऐसे कई तरह की प्रॉब्लमें हमारे दांतों के साथ होती है। तो हम तुरंत डॉक्टर के पास चले जाते हैं और डॉक्टर हमें यही सलाह देते हैं, जैसे दांत को निकालने की कई तरह की इस तरह की सलाह देते हैं। तो हमारे अक्सर दांतों के जो पीछे के हिस्से होते हैं, डांट बोलते हैं उन्हों तो उन्हों में क्या होता है कि कीड़ा लग जाता है। तो हम ऐसे भी हम दांत साफ करते हैं, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि हमारे दांतों के बीच में खाना फंस जाता है, तो उससे धीरे-धीरे जैसे सड़न सी होके और हमारे जबड़ों में जैसे कीड़ा लगना स्टार्ट हो जाता है। और कीड़ा लगता है तो इतना पेन होता है कि आप सोच सकते होंगे कितना ज़्यादा बहुत भयंकर इससे पेन होता है और हम हो जाते हैं बहुत ही ज़्यादा परेशान। तो उसके लिए मैं बहुत ही अच्छा सा रामबाण सा नुस्खा शेयर करने वाली हूँ। करीबन दो रेमेडी आपके साथ शेयर करूँगी, जो आपको अच्छी लगे वो आप यूज ले सकते हो। तो ये आप देख रहे होंगे ये क्या है, तो ये है फिटकरी। तो फिटकरी आप सभी को पता है किस काम आती है, जैसे हम पानी डालते हैं, पानी में डालते हैं, पानी को साफ़ करने में काम आती है और कई तरह से यूज़ ली जाती है। तो आज मैं जो फिटकरी से बहुत ही अच्छी सी दो रेमेडी शेयर करूँगी, वो आपको बहुत ही अच्छी लगने वाली, जो आपको अच्छी लगी वो आप यूज़ ले सकते हो। तो गाइस मैं इसको क्या कर रही हूँ, जो फिटकरी लिए छोटा सा टुकड़ा लिया था उसको मैंने तोड़ लिया था और उसके बाद में इसको मैं बिल्कुल बारीक चू, चूरन जैसे बना दे रही हूँ, बिल्कुल अच्छे से कूट ले रही हूँ। जो आप अदरक कूटते हो उसी से मैं ओखली से कूट रही हूँ। तो आपको अच्छे से कूट लेना है। और फिटकरी आप सभी को पता है ज़्यादा महंगी नहीं आती, यदि आपके पास ना हो तो आप मार्केट से जाके ले सकते हो, ज़्यादा महंगी बिल्कुल भी नहीं आती है। तो इसका इस्तेमाल इस तरीके से करोगे तो आप सोच नहीं सकते हो कि फिटकरी भी इतनी कमाल की चीज़ होती है। तो मैं इसको पूरा अच्छे से इसका चूरन सा बना लिया है। अब मैं इसके साथ दो रेमेडी बनाने वाली हूँ, कैसे कैसे आपको यूज करना है और कैसे नहीं करना है, पूरा तरीका मैं बताऊँगी। तो गाइस हमारे जैसे दांतों में कीड़े लग जाती है तो मवाद भी पड़ जाती है, भयंकर दर्द होता है। जिस किसी के दर्द होगा उसको पता होगा कि दाढ़ में जब दर्द होता है तो कितना ज़्यादा पेन होता है। और जैसे पूरे जबड़े में भी हमारे क्या होता है कि स्वेलिंग आ जाती है और इचिंग जैसा होता है और खाना हमें खाया नहीं जाता है, इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो उसके लिए ये रामबाण नुस्खा है, कोई ज़्यादा पैसा खर्च नहीं होने वाला और सीधा आप जैसे चले जाते हो डॉक्टर के पास, ऐसे जाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और जो ये नुस्खा अपना लोगे तो आपका तुरंत जैसे कीड़ा लग भी गया होगा दांतों में तो निकल जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा।
तो गाइस ये मैंने इसका चूर्ण बना लिया है, फिटकरी का अच्छे से बना लिया है। तो पहला मैं जो रेमेडी शेयर कर रही हूँ उससे आपके जैसे दांतों में स्वेलिंग आ रही हो, जैसे खुजली जैसा हो रहा हो, स्वेलिंग से आ रही है, पूरे जबड़े में दर्द होने लगा है और इचिंग जैसा होने लगा, तो उसके लिए ये रामबाण है। और जिस किसी के कीड़ा भी होगा, दांत में पीछे कीड़ा हो जाता है, तो इससे आप करोगे, जैसे मैंने एक गिलास में पानी लिया है, बिल्कुल आपको अच्छा वाला पानी लेना है, आरओ का हो तो आरओ को लीजिए, यदि आरओ का ना हो तो आप थोड़ा सा गर्म करके और इसको उबाल के फिर इसका इस्तेमाल कीजिए, फिर ठंडा होने के बाद में। तो ये आपको क्या करना है, फिटकरी है, फिटकरी एक चौथाई चम्मच आपको लेना है और इसमें डालना है। तो फिर बाद में इसमें थोड़ा सा हम नमक डालेंगे। नमक कौन सा लेना है वो आपको मैं बता देती हूँ। जैसे सेंधा नमक होता है जो व्रत में हम खाते हैं, वो आपको नमक लेना है। तो उसे पाकिस्तानी नमक भी बोला जाता है, लोहारी नमक भी बोला जाता है। जैसे सादा आप खाने का नमक वो यूज़ नहीं लेना, आपको जो सेंधा नमक आता है व्रत वाला वो ही यूज लेना है। तो वही मैंने लिया है, वो भी एक चौथाई चम्मच, एक चुटकी भर मान लीजिए, इतना सा मैंने डाला है और इसको अच्छे से मिला लेना है। फिर आपको क्या करना है, इससे कुल्ला करना है, जैसे मुंह में डाल के, के जैसे आपको पानी मुंह में लेके और फिर इसे कुल्ला करना है। कुल्ला करके आप उसको जैसे कुल्ला कर करके पानी को मुंह में से निकाल दीजिए। ऐसे आपको पीना नहीं है, अंदर नहीं ले जाना, फिर बाद में आपको निकाल देना है। तो इस तरह से आपको इस पूरे पानी से आपको कुल्ला करना है और दिन में एक से दो बार करिए। जब भी आप खाना खा लो उसके बाद में करिए, तो उससे क्या होगा, आपके दांतों में जो खाना होगा वो फंसा होगा वो भी निकल जाएगा। और जैसे आपके दांतों में जैसे पूरे जबड़ों में स्वेलिंग आ गई हो तो उससे भी बहुत ही जल्दी आराम मिलेगा। और दांत में यदि कीड़ा भी पड़ गया होगा तो आप कुल्ला करोगे शायद तो जो फिटकरी होगी और नमक होगा वो काम करेगा इसका बाहर निकालने का, तो ऑटोमेटिक ही निकल जाएगा, आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपके दांत में जैसे कीड़ा भी था और निकल निकल गया, उसका पता बिल्कुल भी नहीं चलने वाला है। तो इतना अच्छा ये वर्क करता है। तो एक बार मेरे बताए तरीके से आप करके देखिएगा गाइस, आपको फ़ायदा ना मिले तो बताना। अब मैं दूसरी रेमेडी शेयर करने वाली हूँ। दूसरी रेमेडी है वो बहुत ही कारगर है, जिससे दांत में कीड़ा पड़ गया हो तो वो उसके लिए आप कर सकते हो। तो ये फिटकरी है, तो ये करीबन आधा चम्मच के लगभग बची है। तो इसमें मैं क्या करूँगी, लूँगी मैं लूँगी सरसों का तेल। तो सरसों का तेल कौन सा लेना है, जो रिफाइंड वाला आता है वो आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है, जिससे कच्ची घानी का आता है वो ही सरसों का तेल लेना है, यानी मस्टर्ड ऑयल। तो वो यूज लेना है। मैंने कितना लिया है, आधा चम्मच के लगभग लिया है और इसमें डाल दिया है। डाल के और इसको अच्छे से मिला लेंगे और थोड़ा सा इसमें नमक भी आपको डालना है। मैं बताना स्किप कर गई हूँ, इसमें नमक भी आपको डालना है और मिला लेना है। नमक आपको चुटकी भर डालना, ज़्यादा नहीं डालना है। और इन दोनों को आपको मिला लेना है। मिला के और फिर आपको कॉटन लेना है। कॉटन लेके और फिर बाद में इसके लगा के और फिर आपको क्या करना है, दांतों के जहाँ दांत में दर्द हो रहा है तो वहाँ आपको करीबन दस मिनट के लिए रखना है, बिल्कुल भी आपको बोलना नहीं है, वहाँ रख देना है और दांत के नीचे दबा लेना है। तो इससे इससे क्या करना है, पाँच से दस मिनट रखोगे तो अंदर तक इसका जैसे जो फिटकरी होगी और जैसे नमक होगा और इसमें ऑयल भी डाला है, सरसों का तेल डाला है, वो वर्क करेगा और पाँच से दस मिनट के लिए आपको थूकना बिल्कुल भी नहीं है। और जैसे नीचे नहीं जाने देना, यदि आपका जैसे लार जैसे आ रहा है, मुंह भर गया है तो आप उसको थूक सकते हो, ऐसे कर सकते हो। लेकिन जो रुई है वो नीचे आपको जिस जगह दर्द हो रहा है, आपकी कीड़ा लगा हुआ है दांत में, तो वहीं आपको दबा के रखना है। और यदि आपके मसूड़े में दर्द हो रहा है तो जो ये मैंने पूरा बनाया मिक्सचर, वो आपके मसूड़ों में आपको लगा लेना है उंगली की सहायता से, और फिर पूरा लगा लोगे तो उससे बहुत ही अच्छा आराम मिलेगा। और फिर बाद में आपको जब आपको लार से मुंह भर जाए तो आपको थूक देना, इस तरह से वर्क करना है। और फिर आपको जो मैंने पानी बनाया था उससे कुल्ला कर सकते हो, बहुत ही जल्दी आराम मिलेगा। मेरे बताए हुए तरीके से ज़रूर करके देखिएगा गाइस। और आपके जो कीड़ा लग गया है उसका आपको पता ही नहीं चलेगा कब निकल गया, और धीरे धीरे आपका दांत में दर्द यानी पेन होगा वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा, और मसूड़ों में स्वेलिंग आ गई होगी वो भी बिल्कुल ठीक हो जाने वाली है। और जो मैंने लास्ट में जो तरीका बताया है, जैसे ये रामबाण है, यदि आपके दांत में कीड़ा लग गया हो तो इस तरह से ज़रूर करके देखिएगा गाइस। जैसे ये कॉटन जो इसमें लगा के और आपको दांत के बीच में रख लेना है और फिर आपको पाँच से दस मिनट के लिए रखना है। और जैसे आप मुंह में लार भर जाए तो थूक देना, इस तरह से करना है, लेकिन पाँच से दस मिनट आपको रखना है। जब भी ये वर्क करेगा, जब भी ये काम करेगा, जब भी आपका दांत के जो कीड़ा होगा तुरंत बाहर आ जाएगा। कोई दवाई मेडिसिन लेने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है, बहुत ही आसानी से आप घर पे इलाज कर सकते हो आपके दांतों का। तो आपको वीडियो, आपको ज़रा भी हमारा वीडियो पसंद आ रहा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। तो इसी तरह के मैं लाती रहूँगी वीडियो। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, बाय एंड टेक केयर।